हेलो एवरीवन तो Motor Wood की एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम आए हैं होंडा शोरूम सीकर के अंदर। तो आज हम बात करेंगे जो कि honda amaze का एस वेरिएंट है, जो कि अपना सेकंड या मिड वेरिएंट कह सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे कि क्या क्या फीचर्स अपने को कंपनी इसके अंदर प्रोवाइड करती है किन किन कलर ऑप्शंस में अपने को देखने को मिलती है और क्या प्राइस इसका रहने वाला है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अब शुरुआत इसके फ्रंट फेसिया से ही कर लेते हैं। तो फ्रंट फेसिया कुछ इस प्रकार का दिया गया है, जिसके अंदर अपने को एक बोल्ड जो क्रोम ग्रिल है वो मिल जाती है। मिड के अंदर अपने को जो होंडा का सिग्नेचर लोगो है वो प्रोवाइड किया गया है। आप देख सकते हैं पूरा कुछ इस प्रकार से जो क्लेडिंग्स हैं वो दी गई हैं। अगर फ्रंट की बात की जाए तो इसके अंदर अपने को जो फॉग लैंप है उसका ऑप्शन नहीं दिया गया है यहाँ पर अपने को, लेकिन फिर भी जो क्रोम का यूज है वो मिल जाता है। अगर लाइटिंग सेटअप की बात की जाए तो लाइटिंग सेटअप के अंदर अपने को पूरा जो हेलोजन बल्ब्स जो है वो मिलते हैं यहाँ पर, लेकिन साथ ही के अंदर अपने को जो एलईडी डीआरएल्स हैं वो प्रोवाइड किए जाते हैं। आप देख सकते हैं पूरा जो स्पोर्टी लुक है वो इसको फ्रंट से प्रोवाइड किया गया है। अब अगर इसके Side profile में आते हैं तो कुछ इस प्रकार का जो कि अपना 14 इंच का स्टील रिम जो है वो मिलता है। अपर मॉडल्स के अंदर अपने को 15 इंच का जो डायमंड कट अलॉय व्हील है वो प्रोवाइड किया जाता है, लेकिन इसके अंदर अपने को स्टील रिम मिलता है जो कि अपने को व्हील कैप के साथ दिया गया है। अगर ब्रेकिंग सिस्टम की बात की जाए तो इसके अंदर अपने को फ्रंट के अंदर डिस्क ब्रेक और रियर के अंदर अपने को जो ड्रम ब्रेक है उसका ऑप्शन दिया गया है। साइड के अंदर अगर बात की जाए तो ओ की, तो ओ अपने को सेकंड मॉडल के अंदर भी अपने को जो कि एस वेरिएंट है अपना मिड वेरिएंट, इसके अंदर भी अपने को बॉडी कलर्ड मिलते हैं। यहाँ पर अपने को मैट ब्लैक फिनिश जो है वो दी गई है। टर्न इंडिकेटर्स जो है वो एलईडी के अंदर अपने को मिल जाते हैं। अगर बात की जाए डोर्स की तो डोर्स के ऊपर आप देख सकते हैं पूरा बॉडी कलर्ड और साथ ही के अंदर अपने को जो मैट ब्लैक फिनिश है उसका यूज किया गया है। अगर रूफ की बात कर ली जाए तो इसके ऊपर अपने को रूफ पे शार्क फिन एंटीना जो है वो प्रोवाइड किया जाता है। यहाँ पर अगर मिरर की बात की जाए तो मिरर अपने को सिंपल मिरर मिलता है, डिफोगर का ऑप्शन इसके अंदर नहीं दिया गया है। Amaze की बैजिंग यहाँ पर अपने को रियर में मिल जाती है, होंडा का सिग्नेचर लोगो। और साथ ही के अंदर आप देख सकते हैं इसके अंदर जो टेल लैंप्स दिए गए हैं वो अपने को C shaped LED tail lamps जो है वो प्रोवाइड किए जाते हैं। पार्किंग सेंसर्स की अगर बात की जाए तो इसके अंदर अपने को कंपनी की तरफ से चार पार्किंग सेंसर्स जो हैं वो प्रोवाइड किए जाते हैं। अगर बूट स्पेस की बात कर ली जाए तो होंडा एस वेरिएंट के अंदर भी अपने को जो 420 लीटर का जो बूट है वो अपने को होंडा की तरफ से ऑफर किया जाता है। ड्राइवर साइड आते हैं तो यहाँ पर अपने को 35 लीटर का जो फ्यूल टैंक है वो प्रोवाइड किया गया है। और देख सकते हैं पूरा जो ओवरऑल लुक है को ड्राइवर साइड में भी वो भी सेम टू सेम रखा गया है। इसके अंदर अपने को जो रिक्वेस्ट सेंसर वगैरह है वो नहीं मिलता, क्योंकि जो अपनी जो की है वो अपने को कुछ इस प्रकार की स्मार्ट की मिलती है, जिसके अंदर अपने को ओनली लॉक और अनलॉक जो है उसके बटन्स प्रोवाइड किए गए हैं। अगर इसके इंजन कैपेसिटी की बात की जाए तो इसके अंदर अपने को 1200 सीसी फोर सिलेंडर इंजन जो है वो प्रोवाइड किया जाता है, जो कि अपने को 110 एनएम की टॉर्क प्रोड्यूस करता है। अब इसके Interior में आ जाते हैं तो कुछ इस प्रकार का जो ब्लैक और बेज कलर का जो कॉम्बिनेशन है वो Interior के अंदर अपने को दिया गया है। यहाँ पर अपने को जो फैब्रिक है उसका यूज किया गया है डोर्स पे। आप देख सकते हैं यहाँ पूरा जो है ये फैब्रिक का यूज है। अगर बात की जाए पावर विंडो की तो जो अपना ड्राइवर साइड विंडो है वो ऑटो अप डाउन मिलता है अपने को। यहाँ पर अपने को जो ओआरवीएम है उसके कंट्रोल दिए गए हैं। Interior के अंदर आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का पूरा जो लुक है वो दिया गया है, जिसके अंदर अपने को मिड के अंदर अपने को पियानो ब्लैक फिनिश दी गई, यहाँ पर अपने को सिल्वर गार्निश जो है उसका यूज़ किया गया है। स्टेयरिंग पे पर अगर बात की जाए तो स्टेयरिंग पे अपने को जो माउंटेड कंट्रोल्स हैं वो केवल इन्फोंटमेंट के मिलते हैं और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर कुछ इस प्रकार का जो कि एनालॉग टाइप बेसिक सा जो है वो इसके अंदर एस वेरिएंट के अंदर प्रोवाइड किया जाता है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के अंदर आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का दिया गया है, जैसे कि पूरा के बीच के अंदर एक एमआईडी डिस्प्ले दी गई है और साइड के अंदर अपना स्पीडोमीटर और यहाँ पर अपने को जो आरपीएम मीटर है वो दिया गया है। कुछ इंजन के इंडिकेशन जो है वो मिल जाते हैं। आप देख सकते हैं स्टेयरिंग जो पूरा कुछ इस प्रकार का मिलता है, जिसके अंदर अपने को ब्लैक के साथ सिल्वर फिनिश जो है उसका यूज़ किया गया है। ये अपने फाइव स्पीड मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दोनों में मिलती है। यहाँ पर अपने को जो चार्जिंग आउटलेट है उनका ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पर अपन जो यूएसबी है वो कनेक्ट कर सकते हैं। कुछ इस प्रकार का जो कि ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ जो इन्फोटेनमेंट सिस्टम है वो प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पर अपने को मैनुअली एडजस्टेबल एसी जो है वो मिल जाता है। अगर हैंड ब्रेक की बात की जाए तो कुछ इस प्रकार का हैंड ब्रेक दिया गया है। ग्लव बॉक्स अपने को बेज कलर का मिलता है, जो कि आप देख सकते हैं पूरा एक मैसिव स्पेस के साथ दिया गया है। एसी वेंट्स कुछ इस प्रकार के बीच के अंदर मिलते हैं। यहाँ पर अपने को अलग अलग जो है उसके अंदर ब्लैक और सिल्वर फिनिश आईआरवीएम की बात की जाए तो वो अपने को डे नाइट एडजस्टेबल जो है वो मिल जाता है। और इसके अंदर अपने को ड्राइवर साइड जो सीट है वो अपने को हाइट एडजस्टेबल मिल जाती है, जो कि मैनुअली है। यहाँ पर अपने को जो बूट अनलॉकर है वो यहाँ पर दिया गया। अगर स्टेयरिंग की बात की जाए तो स्टेयरिंग इसके अंदर अपने को जो है वो अपना जो है टिल्ट ही मिलता है, टेलीस्कोपिक जो है इसके अंदर अपने को ऑप्शन प्रोवाइड नहीं किया गया है। की बात कर ली जाए तो रियर के अंदर आप देख सकते हैं वही सेम टू सेम जो ब्लैक कलर और बेज का जो कॉम्बिनेशन है वो दिया गया है। मिड के अंदर अपने को जो आर्म रेस्ट है जो कि अपने को टू कप होल्डर्स के साथ मिलता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसके अंदर अपने को तीन पैसेंजर पीछे बैठते हैं तो तीनों के लिए जो सीट बेल्ट हैं वो ऑफर की गई है, एक, दो और तीन जो सीट बेल्ट हैं वो ऑफर की गई हैं। ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग आउटलेट जो है वो भी इसके अंदर प्रोवाइड किया गया है रियर में। बात कर ले इसके प्राइस की तो ये अपने को एक्स शोरूम सात लाख सत्तर हजार रुपए में मिल जाती है। ऑन रोड प्राइस जो है वो अपने अपने स्टेट के हिसाब से, अपने एरिया के हिसाब से ऊपर नीचे होते रहते हैं। ऑन रोड प्राइस के लिए आप जो नज़दीकी होंडा शोरूम है उसके अंदर विजिट कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, ऐसी कार और बाइक रिव्यूज की वीडियो देखने के लिए Motor Wood को सब्सक्राइब जरूर करें। और अगर अभी तक आपने होंडा सिटी की वीडियो नहीं देखी है तो स्क्रीन पर टैप करके होंडा सिटी की वीडियो जरूर देखें।